हेलो स्टूडेंट्स, होपफुली आप सब अच्छे होंगे। सो स्टूडेंट्स, आज मैं आप सबको hindi grmr में से चैप्टर नंबर सिक्स यानी कि सर्वनाम चैप्टर को विस्तार से समझाने की कोशिश करूँगी। सो स्टूडेंट्स, प्रोबेबली आपने ये सर्वनाम वर्ड पहले भी सुना ही होगा अपनी छोटी क्लासेस में, तो आज हम इसको ज़्यादा इलेबोरेट करके समझने की कोशिश करेंगे। सो, सर्वनाम को हम इंग्लिश में बेसिकली प्रोनाउन कहते हैं। अब एक सेंटेंस में अगर हम बार-बार संज्ञा का इस्तेमाल करें, यानी कि किसी व्यक्ति के नाम का अगर सेंटेंस में हम बार-बार इस्तेमाल करें, तो उस सेंटेंस में वो संज्ञा शब्द रिपीटेटिव होने लगता है, जिससे वो सेंटेंस अपनी सुंदरता खो देता है। अब उस चीज़ को वैल्यूएबल मीनिंग देने के लिए, यानी कि सेंटेंस को वैल्यूएबल मीनिंग देने के लिए हम सर्वनाम शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, ताकि हम संज्ञा की रिपीटेशन को अवॉइड कर सकें। तो सर्वनाम की परिभाषा ये होगी कि संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं, जैसे मैं, तुम, हम, उसने, ये, वो, ये, वे आदि। अब सर्वनाम के छह प्रकार होते हैं। पहला है पुरुषवाचक, प्रश्नवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक और निजवाचक। तो हम अब इन चीज़ों को डिटेल्स में जानेंगे। सो पहला आता है पुरुषवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम में हम पहले तीन सेंटेंस देखेंगे। पहला सेंटेंस है मैं पहाड़ पर चढ़ रहा हूँ, यानी कि ये बोलने वाला है। बोलने वाला यानी कि उत्तम पुरुष। बोलने वाले को हम जो अपना आप खुद बोल रहा है उसको हम उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम कहेंगे। नेक्स्ट आता है तुम भी आ जाओ, ये है सुनने वाला यानी कि मध्यम पुरुष, जिससे हम बात करें जो हमारी बात को सुन रहा है, वो भी चढ़ाई करेगा। किसी अन्य के लिए हम इस सेंटेंस का इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि इसमें हम किसी अन्य के बारे में बात कर रहे हैं, तो ये सेंटेंस हो जाएगा अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। सो सम करते हुए हम ये बोल सकते हैं कि बोलने वाले, सुनने वाले या किसी अन्य व्यक्ति के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें हम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे मैं, तुम, वो, मैंने, तुमने, उसने आदि। नेक्स्ट आता है हमारा प्रश्नवाचक सर्वनाम। प्रश्नवाचक में प्रश्न पूछने के लिए जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे कि कौन, क्या, किसे, किसने, किसका आदि। जैसे कि अगर सेंटेंस पूछना चाहे तो आपने, आपको किसने बताया, अब किसने हो जाएगा प्रश्नवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट आता है निश्चयवाचक सर्वनाम। निश्चय यानी कि जहाँ पे सर्टेनिटी प्रेजेंट हो। किसी निश्चित वस्तु व्यक्ति के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे ये, वो, वे, ये।
जैसे कि अगर सेंटेंस में मैं बोलना चाहूँ तो अरे ये तो मेरी पेंसिल है, तुम्हारी पेंसिल वो है। यहाँ पे अब सर्टिनिटी की प्रेजेंस है कि ये मेरी पेंसिल है और तुम्हारी पेंसिल वो है, तो फिर ये हो जाएगा निश्चयवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट आता है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। किसी अनिश्चित व्यक्ति वस्तु के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे कोई, कुछ। यहाँ पे अनिश्चितता का प्रयोग किया गया है, यानी कि अनिश्चयता प्रस्तुत है इसमें, हमें नहीं समझ में आ रहा है कि एग्जैक्ट अमाउंट या एग्जैक्ट किसकी बात हो रही है। जैसे उसे कुछ हो गया है, अब कुछ हो गया ऐसे तात्पर्य क्या है कि क्या हुआ है ये हमें नहीं पता चल रहा है, तो ये हो गई अनिश्चयता। नेक्स्ट आता है संबंधवाचक सर्वनाम। अब शब्द से ही हम ये समझ सकते हैं कि ये किसी चीज़ के साथ संबंध दर्शाएगा। किसी संज्ञा या सर्वनाम शब्द जब अन्य संज्ञा या सर्वनाम शब्द से संबंध बताने के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें हम संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। अब यहाँ पे संज्ञा या सर्वनाम जो दूसरे संज्ञा या सर्वनाम के साथ अपना संबंध दर्शाने के लिए हम कुछ शब्दों का इस्तेमाल करते हैं वो हो जाते हैं संबंधवाचक सर्वनाम। जैसे कि जो, वो, जिसने, उसने, जिसकी, उसकी आदि। जो मेहनत करेगा वो सफल होगा। अब यहाँ पे संबंध ये है कि जो इंसान मेहनत करेगा वो ही सफल होगा। नेक्स्ट आता है निजवाचक सर्वनाम। देखो माँ, मैंने अपनी कुर्सी खुद साफ की। अब यहाँ पे एक शब्द है कि खुद साफ की, वो व्यक्ति क्या बता रहा है कि मैंने अपना काम खुद किया। तो जब हम स्वयं के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें हम निजवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे अपने आप, स्वयं, खुद आदि। अब कुछ चीज़ उसके साथ एक टेबल दिया गया है जिसमें कारक प्रत्यय लगाकर कुछ बदलाव किए गए हैं सर्वनाम के साथ, तो उस टेबल को आप ज़रूर एक बार पढ़ लीजिएगा, वो आपके नॉलेज के लिए है बस। नेक्स्ट चीज़ आती है कि कुछ चीज़ें जो हमें जाननी है कि कुछ करेक्शंस होते हैं सर्वनाम में, जिन्हें हम देखकर, उन सेंटेंसेस को देखकर हम ये समझ सकते हैं कि इनकी कौन सी अशुद्धता प्रस्तुत है और उसको हम रिजेक्ट कर सकते हैं कि उन सेंटेंस गलत दिया हुआ है, उसके लिए हमें कुछ जानकारी चाहिए। जैसे कि सर्वनाम शब्दों में स्त्रीलिंग पुल्लिंग का भेद नहीं होता है, क्रिया से ही लिंग का पता चलता है। अब सर्वनाम किसी स्त्रीलिंग पुल्लिंग को नहीं दर्शाएगा, क्रिया से ये पता चलेगा कि वो कौन से लिंग का है। मैं जा रहा हूँ, अब इसमें ये पता चल रहा है कि रहा हूँ से कि ये पुल्लिंग है, मैं जा रही हूँ ये स्त्रीलिंग है। सर्वनाम शब्दों में भी एकवचन और बहुवचन वाले शब्द होते हैं, जैसे उसने कविता सुनाई, उन्होंने कविताएँ सुनाई, ये हो गया बहुवचन में।
आदर व्यक्त करने के लिए एक वचन की जगह सर्वनाम के बहुवचन वाले रूप का प्रयोग किया जाता है। हमेशा आदर को व्यक्त करने के लिए हम हमेशा बहुवचन का ही प्रयोग करेंगे। जैसे वे भारत के राष्ट्रपिता है, वे मेरी माता जी है, यहाँ पे हमने हमेशा बहुवचन का ही प्रयोग किया है। ऐसे ही हम कभी भी निजवाचक की जगह पुरुष का प्रयोग गलत हो जाएगा। हम कभी भी निजवाचक की जगह पुरुषवाचक सर्वनाम का प्रयोग नहीं करेंगे। तुम तुम्हारे घर जाओ, ये अशुद्ध हो जाएगा। मेरे को, तेरे को, ऐसे शब्द हम कभी भी सर्वनाम में इस्तेमाल नहीं करते हैं। तीसरा आ जाता है, वाक्य में क्रिया सर्वनाम के लिंग और वचन के अनुसार होना चाहिए हमेशा। जैसे कि हम, हम आया हूँ, मैं आया हूँ, ऐसे। माँ के लिए, मैं के लिए अपन का प्रयोग अशुद्ध है, यानी कि मैं हम शुद्ध रूप में इस्तेमाल करते हैं, अपन का प्रयोग हम जितना हो सके या फिर हम बिल्कुल ही वर्जित रखेंगे। अपन का प्रयोग एकदम ही अशुद्ध है। सो होपफुली सर्वनाम आपको समझ में आया होगा। Thank you.